Hello guys, ये मैंने पुरानी साड़ी की लंबी लंबी पट्टियाँ ली है। इसकी चौड़ाई मैंने पाँच इंच लिया है। इस तरीके से अब हम दोनों पट्टी को एक साथ रखेंगे। एक साथ रखने के बाद में हम दोनों पट्टी को दो फिंगर के ऊपर ऐसे दो राउंड लेंगे। राउंड लेने के बाद में हम एक पट्टी को तो छोड़ देंगे, दूसरी पट्टी के ऊपर हम seftiypin अटैच करेंगे दूसरे सिरे पे। फिर हम जो राउंड लिए हैं फिंगर के ऊपर उसके अंदर से हम निकालेंगे, इसके अंदर से हम निकालते हुए और इसके अंदर से निकालेंगे। यहाँ पे हम नोट लगाएंगे इस तरीके से। देखो इसके अंदर से डालो यहाँ पे और इसके यहाँ से निकालो। ऐसे फ्रेंड्स हमें दो फिंगर के ऊपर ऐसे राउंड लिए, इसके ऊपर हमें एक रिंग का आकार देना है। हेलो गाइस, आपका फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Home Art में। अगर फ्रेंड्स आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड पास में जो बेल आइकन है उसे भी आप प्रेस करें ताकि हर रोज़ नए वीडियो का अपडेट सबसे पहले फ्रेंड्स आपको मिलता रहे। वीडियो को बिना स्किप किए फ्रेंड्स आप एंड तक ज़रूर देखें, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा। तो फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने इसका जो फर्स्ट राउंड है वो कंप्लीट कर लिया है। अब हमें देखो सेकंड राउंड के अंदर क्या करना है, हर एक फंदे के अंदर से हमें दो दो फंदे निकालने हैं। देखो एक के अंदर से हम दो दो फंदे निकालेंगे। जितना मैंने फर्स्ट राउंड कंप्लीट किया है, जितने ही फंदे हैं उन सब के अंदर से हमें दो दो फंदे निकालते हुए हम सेकंड राउंड को कंप्लीट करेंगे। अगर फ्रेंड्स आपके पास में भी इस तरीके से कोई पुरानी साड़ी या पुरानी चुन्नी पड़ी है तो आप उसको रीयूज़ करके बहुत ही सुंदर गुदगुदा एंड सॉफ्ट Doormate बना सकते हो, बिल्कुल ही आसान तरीके से। तो ये देखो फ्रेंड्स, जो मैंने सेकंड राउंड है वो एक फंदे के अंदर से दो दो फंदे निकालते हुए मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है। अब सेम उसी तरीके से फ्रेंड्स हर एक फंदे के अंदर से वैसे ही हम पहले मैंने दो दो निकाले हैं, जो मैंने दो दो फंदे निकाले उसी दो फंदों के अंदर से हमें फिर से दो दो फंदे निकालने हैं। इस तरीके से देखो जितने मैंने हर एक फंदे के पहले मैंने एक एक फंदे के अंदर दो दो फंदे निकाले, फिर, फिर मैं उसी फंदों के अंदर से दो दो फंदे निकालूंगी। दो दो फंदे निकालते हुए हम इसको राउंड को कंप्लीट करेंगे। तो ये देखो फ्रेंड्स, बनाने के बाद में देखना कितना ही खूबसूरत लगेगा और बनाने में कितना ही आसान है। बिल्कुल ही कम समय में हमारा ये सुंदर सा Doormate बनकर तैयार हो जाता है। ना हमें इसमें सिलाई मशीन की ज़रूरत पड़ती है, ना कोई सिलाई की, ना ही क्रोशिए की। सिर्फ हम पुरानी साड़ी या पुरानी चुन्नी और seftiypin की सहायता से हम इसको बना सकते हैं। इस तरीके से देखो, ऐसे ही फ्रेंड्स जो हमारा राउंड चल रहा है उसको हम दो दो फंदे निकालते हुए हम राउंड को कंप्लीट करेंगे। तो ये देखो फ्रेंड्स, मैंने राउंड को कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पे हमें हमारी पट्टी है वो ख़त्म हो गई है, तो यहाँ पे हम जॉइंट लगाएंगे इस तरीके से, सुई से हम इसको सील देंगे। अगर फ्रेंड्स आप सीलना नहीं चाहते हैं तो यहाँ पे आप नोट भी लगा सकते हैं, बट मैं आपको यहाँ पे सील के दिखा रही हूँ। दोनों को एक साथ पकड़ते हुए हमें सील के नोट लगानी है। आप धागे को कट कर देंगे। अब देखो सेम उसी तरीके से हमें हर एक फंदे के अंदर से, सॉरी हर जो हमने दो दो फंदे निकाले हैं उसी दो दो फंदों के अंदर से हमें फिर से दो दो फंदे निकालते हुए हमें फ्रेंड्स राउंड को कंप्लीट करना है। तो फ्रेंड्स बिना देरी किए हुए आप एक बार इसे बनाकर ज़रूर देखिएगा। देखना बनाने के बाद में आपको कितना ही अच्छा लगेगा, आपको खुशी भी होगी कि हमने बहुत ही आसान तरीके से और बिल्कुल ही कम टाइम में और बहुत ही ब्यूटीफुल Doormate बनाकर तैयार किया है। तो फ्रेंड्स आपको जितना ही बड़ा पायदान बनाना है उसके हिसाब से आप इसको राउंड शेप में लेते जाएं और ऐसे ही हर एक फंदे के अंदर से हमें दो दो फंदे निकालते हुए इस राउंड को हम कंप्लीट करेंगे। तो ये देखो फ्रेंड्स, पूरे राउंड को मैंने यहाँ तक कंप्लीट कर लिया है। देखो कितना अच्छा इसका डिज़ाइन आया है, कितना सुंदर लग रहा है। ये जैसे जैसे आगे आगे डिज़ाइन पूरा बनता जाएगा तो हमें लगेगा ही नहीं कि जो हमने पायदान बनाना शुरू किया था क्या वो यही पायदान है, ऐसे लगेगा हमें। देखो इसकी पूरी की पूरी डिज़ाइन है वो आगे आगे चेंज होती जाएगी। कितनी अच्छी लग रही है देखो इसकी फिनिशिंग, और कितना ही बनाने में आसान है ये और देखने में कितना ही खूबसूरत है। तो फ्रेंड्स आपको जितना बड़ा बनाना है उसके हिसाब से आप इसको बनाते जाएं। अगर आपको एक कलर से बनाना चाहते हो तो वो एक कलर से बनाओगे तो ये हमारा डिज़ाइन बनकर तैयार तो हो जाएगा, बट हमें दिखेगा नहीं कि क्या डिज़ाइन हमने इसके अंदर बनाया है। हम दो कलर से बनाएंगे तो ये बहुत ही सुंदर पायदान बनकर तैयार होगा, क्योंकि हमें पता चल जाएगा कि क्या शेप बनी इसकी, क्या इसके अंदर डिज़ाइन बना है। तो इसके साथ ही फ्रेंड्स ये देखो मैंने अपने लिए Doormate बनाकर तैयार कर दिया है। कितना ही खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड्स। अगर आपको इससे और बड़ा बनाना है तो आप इसी तरीके से इसको आगे आगे बुनते जाएं। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। Bye friends, thank you, thank you for watching.